तो एटीन कोश्चन आंसर तक हम ने कर लिया था जो इलेक्ट्रिक बेल का जो कोश्चन है कोश्चन नमबर 19 तो आज पहले तो हम कोश्चन नमबर 19 और 20 को डिसकस करेंगे और उसके बाद जितने भी कोश्चन थे दोबारा से रीकाप मैं उसको करूंगा चलिए स्टार्ट करते हैं कोश्चन नमबर 19 और व्याव ड़ाज मेगनेटिक इफेक्ट ओफ इलेक्ट्रिक क्रंट हेल्प इन वर्किंग ओफ इलेक्ट्रिक करन्ट बेल की वर्किंग में कैसे हेल्प करता है प्याहिए और जोपट है गारेक्ट्र tuk के stretch और बिचते हैं और दिस्कास करेंगी सबसे पहले जो पाइए है आएट इस गौंग क्या कहते उसको गौंग है जि-ो-एन do Pick स्put विए इए भाउन गों ये हमारे पास on रहेगा उसके लेफ्ट की है हमारे पास है मर कि है यह हारा थेती है यह हम रहेगा थेपिंदल स्क्रिउं यह दो और यहां पर हमारे पास क्या है कोईल है यह कोईल हमारे पास रहेगी तो और नेक्स बोटम में क्या है हमारे पास बैटरी सेलिया बैटरी जिसे हमने क्नेक्ट किया हुए तो होता क्या है कि जैसे ही कोईल के थ्रू क्या होता है क्रण्ट पास होता है इस डाइग्राम में देखें क्या होगा कि जैसे ही कोईल के थ्रू क्या होगा क्रण्ट पास होगा तो यह मेगनेट की तरह बिहेव करेगी और लेप्ट साइड में हम देखते हैं क्या हमारे पास iron metals का बना हुए है और iron जो है magnet की तरफ attract हो जाता है तो जैसे कोईल के थूख current pass होगा it behaves like a magnet and it will attract the hammer वो hammer को अपनी तरफ attract करेगी and it will strike the gong जो hammer है वो gong को strike करेगा और ringing sound produce होगा क्या होगा ringing sound produce होगा इस तरह से हमारी जो electric bell होती है गढ़रों के अंदर वो वर्क करती है अब इसमें next step क्या होगा जैसे ही electromagnet ने hammer को अपनी तरह प्रट्रेक्ट किया है तो वो कहां पर strike कर रहे है गोंग पर strike कर रहे और उसी के साथ आप ध्यान से देखेगा जो contact screw है और जो hammer है उसके बीच में gap आ जाएगा यानिकि जो connection है वो cut off हो जाएगा circuit कैसा हो जाएगा हमारा open circuit और open circuit के अंदर से current flow नही surprise करेगा current flow नहीं करेगा तो जो electro magnet है वो magnet की तरह बिहेव नहीं करेगी जो coil है जैसे क् segment off ँजाएगा अब यह magnet की तरह बिहेव नहीं करेगी तो जो हैमर रहे हैं वह दोबारा से अपनी चला जाएगा और सक्रूके साथ होगा जैसे वह स्कूे साथ होगा फिर से जो कनेक्षण हैं सरकेट स्रोइब हो जाएगा सब जाएगा कॉर्केट अंदर से क्वेव करेगा कुईल की तरह बह्तर गेव करेगी तो किसको करेगी किस पर गॉंग पर स्ट्राइक करेगा फिर से क्या हैगा क्या प्रडूस होगा किस तरह से यह यह वर्किंग रहेगी a electric bills की और किसी फ्यक्त पर है एक्प्र एक्स्प्रिंग करते हैं इलेक्ट्रिक बैल और इन कंसिस्ट अप कोईल उफ वाइर वांड़ेड ओन आइर्न पीष की उपर हमने वाउंड किया हुए डा कोईल एक्ट एजन इलेक्ट्रो मेड़ेट की तरह बहें करेगी एक आइरन स्ट्रिप है जिसके एक एंड पर क्या है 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 हैमर लगा हुआ है स्मॉल सा हैमर यह बड़े बाला हैमर नहीं जो हम यूज करते हैं स्मॉल हैमर उसका हैमर बोलते हैं लगां वेन दाइरन स्ट्रिप इस न कॉंटेक्ट विद देस्क्रूव दकर फ्लो तुदा कोईल विच बिकम एन इलेक्ट्रो मैगनेट अभी जो हमर की जो इस ट्रिप है आइड इस जिब इस रूट के कंटेक्ट में है तो क्या है बैटरी के त्रूब जो क्रण्ट है वो को करेगी इन दगा प्रोसेस दा है मर अट दे एंड वफ दो स्ट्रिप श्राइक दा गोंग फट बैल तो प्रडूश साउंड अब जैसे ही वो एक्ट्रो मैगनेट की तरह आइड इस ट्रिप अट्रेक्ट होगी तो एक एंड पे हैमर है वह कहां पे स्ट्राइक करेगा गों अट्रो मैगनेट की तरह ट्रेक्ट होगी तो कॉन्टेक्ट स्कूरू से वह दूर चली जाएगी और जो सरकेट रहो ब्रेक हो जाएगा यानिके ओपन सरकेट हो जाएगा ओपन सरकेट वो electromagnet नहीं है, it is no longer attract the iron strip, अभी iron strip को attract नहीं कर सकती, the coil, the iron strip comes back to its original position and touch the contact screw again, अब जो यह iron की जो strip है, जिस पे hammer लगा हुए, इस दोबारा से अपनी original position पे आ जाएगी और contact screw के contact में हो जाएगी, अब फिर से circuit complete हो जाएगा, the current flow in the coil and the hammer strike the gong again, अब फिर से coil के अंदर current flow होगा, current flow होगा तो coil electromagnetic की तरह behave करेगी और फिर से iron strip को अपनी तरफ attract करेगी और जो hammer है, gong पे strike करेगा, यही procedure बार-बार चलता रहेगा, इस तरह से हमें ringing sound सुनाई देता है, तो this process is repeat in a quick succession, the hammer strike the gong every time the circuit is completed, this is how the bell ring, यह पूरी की पूरी working है, इस तरह से bell ring करती है, तो बेटा, इसका diagram जो है, आपने notebook में बनाना है, और जो मैंने इस पर naming लिखिया, आप भी naming लिखेंगे उस पर, फिर से मैं naming को दुबार से बताता हूं, यह जो bell दिखाई दे रहे हो से उपर वो है gong, g-o-n-z, gong, जो coil है, वही elektromagnet की तरह रहेगी है मारे पास, और नीचे की तरफ क्या है, बैटरी, अब left hand side में चलते हैं, left hand side में सबसे उपर क्या है, hammer, then है contact screw, तो यह five naming आपने लिखनी है, gong, coil, battery, hammer, और contact screw, जब diagram आप ड्रो करेंगे, तो यह रहेगा, इसी दो वर्किंग ओफ एलेक्ट्रिक बैल, एले बिटा नेक्स्ट कोश्चिन पर चलते हैं, next question is, draw the symbol of the following components, सबसे पहले जब चेप्टर स्टार्ट के था, तभी मैंने different electrical component के symbol draw करवाए थे, आप लोगों से, यह practice notebook में भी और fair में भी, इंपोर्टेंट ट्रम में भी आप लोगों ने लिखा हुआ है, जो table थी आपकी, फिर जो NCRT की जो exercise के question answer आए थे, वहाँ पे भी आया है, और अभी यह NCRT exemplar में भी है, तो यह बहुत important question हो जाता है, symbol of electrical components, electrical components के symbol की form में, picture की form में हम draw नहीं करते हैं, symbol की form में draw करते हैं, तो सबसे पहले किसके लिए, electric cell, क्या था electric cell में, कि भी दो parallel line होंगी, एक होगी, longer line, एक sorter line, जो longer line है, उसको हम positive terminal बोलते हैं, और sorter line को क्या कहेंगे, negative terminal, ठीक है, जिस तरह से आप screen पे diagram में देख पा रहे हैं, next is switch, switch को दो position में हम रखते हैं, एक on position में, एक off position में, अब question में आप से off position में पूचा गया है, कि हम क्या करेंगे, दो line हम draw करेंगे, दो dots लगाएंगे, और dots के बीच में एक line, लेकिन उसको आपस में touch नहीं करेंगे, अगर उस line को touch कर देंगे, तो कौन से switch की position हो जाएगी, on position पे, अब हमने draw करना है, off position पे, तो दो line को आपस में touch नहीं करेंगे, जाने electric bulb, electric bulb का symbol आप देख पाते हैं, तो जो बल्ब का जो picture होते हैं, वो draw नहीं करनी है, हमने symbol draw करना है, बैटरी, बैटरी में क्या है, number of cell हमने connect करने है, जो आप diagram देख पा रहे हैं, उसमें four cell connected हैं, तो longer line, sorter line, longer line, sorter, then longer line, then sorter, तो आप two या two से ज़्यादा आप draw कर सकते हैं, यहाँ पर अगर आपसे particularly पूछा जाए, make a battery using three cell, four cell, तब तो आपको उतने draw करने पड़ेंगे, otherwise आप two cell भी draw कर सकते हैं, three, four, जितने भी draw कर सकते हैं, बद ड्रो करते हैं, हमेशा एक longer line रहेगी, एक sorter, तो longer line किसको represent करेगी, positive terminal को, shorter line represent करेगी, negative terminal को, यह थे पर आपके NCRD example के question answer, ठीक है, मैं एक बार फिर से इनको revise करवा जेता हूँ, जैसे कल हम ने किये थे, quick recap, और उसके बाद फिर मैं आपकी curious लूँगा, कोई भी difficulty किसी question के अंदर है, और उसी के साथ ही एक information मैं आप लोगों को देता हूँ, कि कल आपके बास दो PDF आई है, एक में थे NCRD एक्जमपलर, जो आपको practice notebook में करने, जहां से सुनिए बैटा, practice notebook में, एक्जमपलर हमेशा, और जो दूसरी PDF है, जो NCRD question answer, exercise के question answer है, वो आपको फेर notebook के अंदर करने, फेर notebook के अंदर, जो हमने last to last lecture में discuss किये थे, उसकी PDF भी मैंने कल ही link में आपको send की है, तो NCRD exercise के question answer है, वो फेर notebook में करने, और एक्जमपलर जो है, आपको learn करके practice notebook में करने, चलिए एक्जमपलर को एक बार फिर से मैं recap करवाता हूँ, कल हमने discuss किया था, first question, कि when an electric can flow through a copper wire AB as shown, तो क्या प्रडूर पे deflect a magnetic needle placed near it, क्यों, क्यों कि एक magnet की तरह behave करेगी, और magnetic needle को deflect करेगी, next, choose the statement which is not correct in case of an electric fuse, fuse के case में कौन सी statement correct है, नहीं है, that is the option C, there is a minimum limit on the current, which can safely flow in an electric circuit, current की maximum limit को define किया जाता है, minimum safe limit कोई नहीं होती है, ठीक है, maximum safe limit होती है, question number 3, three bulb ABC are connected in a circuit, as shown in a figure, when the switch is on, अगर switch on होगा, तो कौन सी statement सही रहेगी, all the bulb ABC will glow at the same time, same time पे glow करेंगे, ऐसा ही question आपका NCRT की जो exercise ही वहाँ पे भी था, वहाँ पे symbol थे, यहाँ पे pictures की form में आपको दिया वा है, तो कि एक ही battery source है, और एक ही switch से connected है, तो एक ही time पे तीनों के दिनों बाल बे glow करेंगे, simultaneously का भी meaning यहीं होते है, at the same time, question number 4, when a switch is in off position, switch off position में, circuit starting from the positive terminal of the cell, stop at the switch, तो इसमें से कौन से रहेगा, circuit is open, no current is flow through it, तो जो second और third का combination है, that is correct, when the switch is in off position, circuit को हम open कहेंगे, और उसके through कोई भी current flow नहीं करेगा, which are the following, precautions need not to be taken while using electrical gadgets, appliances, circuit, जब भी हमको electrical appliances, gadget या circuit को use करते हैं, तो कौन सी precaution लेने की जुरूत नहीं है, we should never turn the switch in on position, तेके, on position में नहीं रखना है, very short question answer, which property of a conducting wire is utilizing in making electric fuse, electric fuse को बनाते हों हम कौन सी property यूज़ करते हैं, low melting point, ताकि जब maximum limit से ज़्यादा current वहां से flow करें, तो जो fuse wire है, वो melt हो जाए, पिघल जाए, circuit को break कर दे, जिससे सारे appliances, save रहे हैं हमारे, तो यह property होती है, low melting point, name the device used these days in place of electric fuse, in electric circuit, आज का हम अपने घरों में यह new building बनती है, यह school के अंदर, कहीं पर भी, fuse की जिए आप एक दूसरा circuit use करते हैं, जिसको हम कहते हैं, MCB, miniature circuit breaker, miniature circuit breaker, MCB, next बेटा फिलप है, our body is a conductor of electricity, our body is a conductor of electricity, हमारी body के थूभी electricity पास हो सकती है, an electric bell produces, sorry, electric cell produces electricity from the chemical store in it, electric cell कैसे electricity produce करती है, क्योंकि उसके अंदर chemical होते हैं, जो chemical stored हैं उसके अंदर, उन्ही से ही electricity produce होती है, electric cell के अंदर, ऐसा electric battery के अंदर भी होता है, क्योंकि battery भी तो cell से मिलके बनती हैं तो अगर battery में पुच्छा जाए, या सेल में पुछा जाए कि एक से एलेक्ट्रिशेटी प्रडू़ूज गरते हैं तो आंसर रहेगा की उसकेंदर क्या होते हैं कैमिकल होते हैं और उनी कैमिकल की तो हुमारे गाएस अपके पास बैटरी सेकेंड फ्यूज थर्ड पे हमारे पास टॉर्च एंड स्विच पहली डज नाट है आ नाइट लेंप इन हर रूम सी कवर्ड बल्ब ऑफर रूम विद टाल इज नाइट नहीं है उसके रूम में और जो बल्ब है उसको वह कवर करती है टावल के साथ तक कि डिम लाइट हो जाए तो क्या ये सई स्टेप है scarf फिलकूल भी सपय नहीं यह क्यों क्यों कि बाल्ब के अंदर से क्वेश्ट गौंअप विय치 नहीं है नॉम में आंसर इसका जेंगे हम वाई दा कॉम्पेक्ट फ्लोरेसेंट लेंब प्रेफर्ड और इलेक्ट्रिक बल्ब पे तो रीजन यही है जो इलेक्ट्रिक बल्ब है उसके अंदर हीट की फॉर्म में लेक्ट्रिसिटी वेस्ट होती है बड़ जो cfl और leds है वहाँ पे light की लेक्ट्रिसिटी की वेस्टेज नहीं है इसलिए हम यूज करते हैं cfl do not waste electricity as a heat heat की फॉर्म में लेक्ट्रिसिटी को वेस्ट नहीं करती है इसलिए हम cfl को प्रेफर करते हैं कि वाइज एक्ट्रिक फ्यूज रिक्वाइड इन लेक्ट्रिकल अप्लाइंस इस लिए हम उसको यूज करते हैं तो चेक दा एक्सेशिफ लोड्रिक करंट इसलिए हम क्या यूज करते हैं थी हूज इन गीजर एंड टलिवीजींस जेट नो को कि गीजर में जो सब्सक्राइब और जो एक सब्सक्क्राइब उसकी रेटिंग अलग अलग होती सकते हैं गीजर रूम हीटर एलेक्टरिक आइरन एलेक्टरिक जो वाटर हीटिंग जो रोड होती है वह भी आप लिख सकते हैं इलेक्टरिक बैल क्रें टू लिफ्ट मेगनेटिक मेटिरियल टॉइज के अंदर भी बहुत सारी जगह पर हम लिख सकते हैं मेगनेटिक वाइड वी कवर प्लग पिन होल विच आर विदिन दा रीच ओप चिल्डरन विद सेलो टेप और प्लास्टिक कवर वें नाट इन यू यह क्वेश्चन भी हमने कल बहुत अच्छे से डिसकस किया था कि क्यों हम जो स्विचिज यूज में नहीं है उनको सेलो पेंट टेप से या फिर प्लास्टिक कवर कर देना चाहिए जो बच्चों की पहुंच में हैं ठीक है क्योंकि वह प्लक के अंदर उंगली डाल सकते ह पोग लग सकते है तो इसलिए हमें उसको प्लास्क टो कावरीं से या सैलो टेप किकावर कर देणा चाहिए उस्थ भुजो में लेक्ट्रो मेंगेट या nam drei यए यदे धान्धन नम प्त जाधा होगी इस कोश्चिन में आप को सब्सक्राइब गरने एक्टिविटी आपने ध्यान से पढ़नी है एक्टिविटी एक्टिवीटी एए क्या क्या हो सकते हैं possible question मैंने आपको बताए दे आप अपनी तरफ से और भी question पूट कर सकते हैं कि why does the nail attract the pin what will happen if the we connect more cell in a circuit ज्यादा साल यूज करेंगे क्या होगा स्विच अगर ओन हो जाए तो क्या होगा number of turn को increase करते तो क्या होगा इस तरह के बहुत सारे question आप पूट कर सकते हैं इस question में question ही आपको पूट करने हैं next question number 18 पहले टुक आवायर ओफ 10 cm भूजो टुक एवायर ओफ 5 cm एक से मैटीरियल सेम थिकनेस बोथ ओप दिम कनेक्ट दो वायर एज सो इन फिगर जो सरकेट में आपको दिखाया गया है question है will the heat produce in both case be equal explain no क्योंकि जो heat produce है वो length of wire पे depend करती है कि जितनी ज्यादा length होगी heat produce भी उतनी ही ज्यादा होगी 10 cm और 5 cm दो नो में अलग-अमाउंट में heat produce होगी तो same heat produce नहीं होगी नो में answer देंगे next कहते हैं will the heat produce be same if the wire take by them are of equal length but different thickness दोनों की length same कर दो या तो दोनों को 10 cm बना दो या दो दोनों को 5 cm लेकिन थिकनेस अलग-अलग होगी उनकी जो मोटाई है वो अलग-अलग होगी तो क्या फिर भी same amount में produce होगी heat अभी भी no में answer देंगे क्योंकि थिकनेस पर भी depend करता है heat produce तो यह जो heat जो होती है वो length पर dipend करती है material पर दिपेंड करती है thickness पर डिपेंड करती है तो अगर different thickness है तो heat produce विल भी different है इसे थिकनेस और Mudan और से material है फिर same amount में ही पर दिजोगी और से यह डायग्राम प्रेक्टिस नौट बूक में बना बना के देखने यह आपका एक्जामिनेशन पाइंट इस इंपोर्टेंट कुश्चन मनता है इंटरनल कुश्चन की फॉर्म में तो कुश्चन नॉबर सिंबल आपको ड्रो करने एक्जंपलर की दुबारा से मैंने रिवीजन करवाई है तो फिर से मैं आपको बदाता हूं एक्जंपलर को तो आपने प्रेक्टिस नौट बुक में लिखना है और जो कल दूसरी पीडिएफ में मिली दी एंसे एक्ससाइज है वह फिर नौट बु तो वन बाई वन आप डिसकस कर सकते हैं कि क्या कोई प्रोपलम है कोई क्योरीज हैं आप राजन सरथ राजन सरथ येज राजन सरथ